सब्सक्राइब दोस्तों कैसे आप लोग उमीद है आप लोग अच्छे होंगे आप सब का मेरे चैनल लाइफ चार बज रहे हैं और हम करीब करीब बहुत चुके हैं असी घात पर और वहां का कारिक्राम अब शुरू होगा तो आएए शामिल होते हैं चुत्रं देवाना मुदगारनी कंचक्ष वित्रस्या वर्णस्या आप राज्या प्रिथिवीजंद सज्या तक्सू जस्या देवत्वं धन्महित्वं अध्यापर्तों मिदा तंधन्या वाला यदेवयुक्त हरितस्त अधस्तादात्रा त्रिवातस्त अनुदेसिमस्माई दोस्तों आप शामिल हैं सुबह बनारस में बालिकाओं दोरा किये गए इस मंत्रो चार के बाद देखिए शुरू हो गए ये आरती मागंगा की आरती सुबह की आरती तो आईए देखें आरती पूरी आस्था के साथ सुबह बनारस और शाम अवद यह कहावद तो आपने सुनी होगी और यह सचमुछ दुनिया की दो सबसे खुबसूरत चीजों को दर्शाती है बनारस की एक सुबह और लखनों की एक शाम तो सचमुछ देखने लाइक है और वारणसी की एक सुबह पूरे भारत में हम सब के लिए बहुत दुल्चस्थ अनुभव प्रदार करती हैं तो इसका एक हिस्सा होना वाकई अपने आप में बहुत सुखद है यह देखिए आर जोसे होती है और यह सुबह बनारस शुरू हुआ था नाइनटीन फोटीन में तो आपको बता दूँ कि यह सुबह बनारस बहुत ही खास है पहले भी मैंने आपको बताया कि करीकरी 42 मिनट लंबी गंगा आर्थी है आर्थी असी घार्थ पर और यह सुर्य देव और पवित्र नदी गंगा दोनों की प्रात्ना है यानि दोनों की प्रात्ना एक साथ की जाती है आरती की जाती है और फिर आरती एक त्यंद आवास्तविक अनुभव है मतलब इसका अनुभव इतना विराथ है कि मतलब उसको सिर्फ आप अनुभव ही कर सकते हैं और वर्ष के प्रत्यक देली पूरे लगन से सुबह बनारस लगातार जारी रहता है अगर आपको मौका मिले तो आप सरूर आएं और इस सुबह बनारस का हिस्ता बने देखे यहां यह साथ बटुक साथ बटुकों ने मा गंगा के आर्षिक की आप तो देख रहे हैं तो यह साथ बटुक यह सब्स रिश्यों के प्रतीक है इसके साथ बटुकों को यहां पर उनके द्वारा ही नहींगा की आर्षि की जाती है साथ में मात्री छेतना की प्रती पाणिनी कन्या जो है रिशी कन्याओं ने जैसे कि आपको शुरू में वैदिक मंत्रों 14 सफ़र पाथ किया मैं रस्ते टिन क्रत्ते बहर आपको देखने मिलेगा और यहां की जटलता है यहां के यहां के अपके इखलाइयर में करना चाहूंगी और यह इने सब्सक्राइब करती यहान देखे लगातार शंक की आवाज आप तक पहुच रही होगी तो ये स्वागत है इस नई सुबह का और वहाँ आसमान में भी वो लालिमा विखेड रहे हैं बस सूरज भगवार के उद्य की तैयारी है पूरे ताम जहाम से आसमान से जहातने ही वाले हैं तो उनके आगमन पर उनके स्वागत के लिए इतनी तैयारिया है तो अब करीब करीब आती चक्न हो चुकी है ये देखिए दीब अभी तक प्रज्वलित है भगवान सूर्य अभी तक पूरी तरह उगे नहीं है बस चारों करफ लालिमा बिक्री हुई है तो बस अब आने की त यारी है आस्वान पर बस एक बहुत सुंदर लाल टीका दिखेगा आपको जब अद्बुत छटा आप भिखे रहेंगे सूर्य भगवान तो ये जो सुबह बना रहता है ये असी घाट पर हर रोज होता है और शाम की जो आरती है वो दशाश में घाट पर हर शाम होता है तो और हर रोज दर्शक यहां आते हैं और उतनी ही श्रद्दा से निश्ठा से आरती करते हैं आच्मन करते हैं गंगा का आवाहन करते हैं तो और उसके बाद ये कारिक्रम होते हैं तो ये धार्मिक अनुष्ठान के साथ साथ ये सांस्कृतिक अनुष्ठान भी है तो यहां प अरफित करने के लिए मागंगा को और इसके बाद फिर इधार सांस किट्फिक्ष का रब होगा जिसमें गाएन और अन्य कारिक्रमा को समखिले case कि वाद योग काारिक्रम होगा यहां देखिए सारे वेक्टी खट्टे हो चुके हैं फिर से आस्मान आस्मान लगातार भगवान सूरे का रत लेकर पसब उपस्तित होने ही वाला है तो यह हर पल का हक्षन का यह जो वीडियो है क्लिप्स है मैं आप तक पहुंचा रही हूं ताकि आप भी दर्शन कर सकें य आजमन किया और अब बस खुश्पर्पिट करेंगे अपर नाम करेंगे आर्पी लेंगे अपने अपने स्थान पर बैठ करेंगे तो यह सब चलदा है देखिए पहुंचाल करेंगे अपने स्याहिं किव गार Defence Dalai हादा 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 तो आप सूरी को अरग दें और फिर ये आरती लेकर खुशाद वित्रन का कारिक्रम आगे बढ़ रहा है ये देखें कर दो कर दो कर दो कर दो तर अब इधर अब सांस्कृतिक कारिक्रम आराम होंगे मंच सजी गया है कारिक्रम शुरू होने वाला है तो आईए इन्हें भी सुनते हैं आप इनकी सांस्कृतिक कारिक्रम को भी देखें शास्त्रिय संकीत का भी लुद्फ उठाएं और साथ ही साथ आप गंगा का वियंगम अंद्रेश भी देखें देखें दूर तक कैसे गंगा फैली है और उपर अब बस सुर्ण निकरने की तैयारी है और यह मैं जड़ा नीचे उतरने की कोशिश कर देए हैं खाला की जंगा तक तक जाने का इवादा नहीं है कुछ सुड़िया मैं उतर कर देखना चाहती है तो वहीं देखकर आई कुछ लोग सुरी को अर्ग दे रहे हैं यह देखें यहा नाविकों और नाव दोनों की भीड़ हैं और दोनों इंतजार कर रहे यह तो को बस अब उगने वाले हैं चारो तरफ लाली माच छा गई है तो ये बहुत ही खुशूरत सी सुबह सुबह बना अरस की तो बस अब कारिकरम का अंत ही होने वाला है इसके बार हम वापस घर जाएंगे यहां कुछ आवाजें आप तक पहुँच रहे होंगी नाविकों की ये पुकार यात्रियों के लिए तो सब अपना अपना काम कर रहे हैं तो आपको मैं यही इन प्राकरतिक चटा के साथ छोड़े जा रहे हैं आप गंगा के खिनारे को इसकी सुन्दरता को देखिए नाविकों की आवाज आप तक पहुच रही होगी और ये देखिए द्रिश नाव को दियान से देखिए कितना सुन्दर रंज हैं मैं घर जाकर के इसकी पेंटिंग जरूर बनाना चाहूँगी पॉटर कलर पेंटिंग बहुती कुप्सूरत पेंटिंग बनेगी मैं आज सुर्योदय यहां का देख पाई नाव की गंगा के तर्ट की मेरा मैं मूर चली घर की और अब स्वेडियां चड़ते वे मैं पहुंच रही हूं अब आपस तर जाओंगा के यह द्रिश अभी यह नाविकों की आवाज ही हैं जो आप तक पहुंच रही हैं डागराउन में यह याद्रियों को आवाज दे रहे हैं आपसास के सबाग चल रहा है बस अब हम लॉट चले हैं घर की और रास्ते में हमने यह चोटे-चोटे मंदिर देखें यह देखी कितने को सूरत चोटे-चोटे से मंदिर हैं पर यह पूल यह बैठा माली है द्रंग की रँगना पूल और माला और जो भी बहगवान को चड़ता है कि मादार की माला के यह स्थी घाट कर ड कर अए यह नेमपलेट लगा हुआ है यह देखें लाल और तूले नारंग दियए तरह के पूलय है पिल्षी माला है इनके पास और यह जलक के सड़क की देखिए जहां दूर से एक साथु महराज आ रहे है तो यह साथु महराज खड़े हो गए और यह वापस हम लोग वापस अपने घर जा रहे है रास्ते में यह गाए गोरू सब्ली है शाम को हम दोग निकले सारनाथ का दर्शन करने के बहुत ही फीरती और बारिश भी बहुत ही तो दोस्तों कुछ जलक आपको सारनाथ की यहां मिलेगी इसके बारे में मैं फिर बताऊंगी आपको पर बस आज का वीडियो मैं सारनाथ दर्शन के साथ ही अंद करना चाहूंगी उमीद है आपको बहुत अच्छा लगा होगा यह दर्शन सुभे बनारस भी सारनाथ भी बाकी जो भी क्लिप्स और वीडियोज मैंने डाले उमीद है आपको बहुत अच्छे लगे हो अगर अच्छा लगा हो सब तो प्लीज कॉमेंट बॉक्स में जरूर मुझे बताईएग और सारनाथ के बारे में विशेश फिल्म है एक बार फिर दूसरे वीडियो में विस्तरत रूप से आपको बताऊंगी कुछ क्लिप्स मैं यहां लगा रही हूँ और आज बनारस में मेरा आखरी दिन है कल मैं सुबह बारा साड़े बारा बजे यहां से एपोड के लिए नि वीडियो के साथ आप उबनाएं जरूर मिलेंगी यहां आपको दिख रहे हैं बहुत बर्सा देखे हम बहुत भीग चुके हैं यहां पर भीगे यह से हम लोग और जरासा वो छाया मिली तो वहीं आसपास रुक है यह भगवान गौतम बुद्ध महीं पर दो वेक्ति हमें मिलें जोने सब्सक्राइब भी किया मुझे बता रहें यह लोग 36 गड़ के थे यह देखिए यह चटा कितनी पुबसूरत है बड़ा सा घंटा तो पानी बरसने के वज़े से बहुत सुन्दर द्रिश और भी हो गया था सब उच्छरा बारा हो गया तो इस तर सब आपके साथ शेयर किया है उमीद है आपको बहुत अच्छा लगा हो होगा तो इसी के साथ मैं आपसे पीदा लेना चाहूंगी नमस्ता और यह देखिए रूट से लोग वापस घर के और पहुंच रहे हैं अब फिर आपसे मिलते हैं दूसरे दित तब तक के लिए शु क्राशगारी नमस्ता बहुत चाहरे विलते हैं आपसे मिलते हैं आपसे वática के भालेश के ब करतने हैं ech biva झाने हैं आपसे लोगे वेंजैर करें मिलते हैं और भापसे से ऊल्चाहव टायएकि आपसे तक मिलते हैं बयाएश्य कैम्स्ट